दोस्तो इन्वेटर किस तरह से सेटप किया जाता है यहाँ पर देख सकते 150 mb की बैटरी है और यहाँ पर हम 1050 भी एका इन्वेटर सेटप कर रहे है नेगेटिव की जगर नेगेटिव ब्लैक कलर का नेक्टिव है बैटर के अंदर सेट अप करेंगे और पोजिटिव लगाते ही जैसे कि आप देख सकते हैं इन्वेटर ओन उचुका है अब यहाँ पर टेस्टिंग करते हैं तो यहाँ पर सोवड का बल्ब ऑके हो रहा है अब यहाँ पर चार्जिंग बोर्ड लगाना है तो किस तरह से लग फॉल्ट हो सकता है तो यहाँ पर देख सकते हैं इसके अंदर आप लिटल और लाइन देखने हो मिलती है आपको लाइन वाले एरिया में आपको जो लोड कनेक्शन होता है वो सिंगल वायर एड़ कर देना है जो इन्वेटर के पीछे लगा जाता है पिन तयार होने के हाँ पर हम 1050 भी एका इन्वेटर सेटप कर रहे हैं नेगेटिव की जगार नेगेटिव ब्लैक कलर का नेकिवटिव है बैटर के अंदर सेटप करेंगे और पोजिटिव लगाते ही जैसे कि आप देख सकते हैं इन्वेटर ओन उचुका है अब यहाँ पर टेस्टिंग करत सकता है तो यहाँ पर देख सकते हैं इसके अंदर आप लिटर ओन देखने को मिलती है आपको लाइन वाले एडिया में आपको जो लोड कनेक्शन होता है वह सिंगल वायर एड़ कर देना है जो इन्वेटर के पीछे लगा जाता है पिन तैयार होने के बाद आप आप सेंबिर की बेटरी और यहाँ पर हम 1050 वी एका इन्वेटर सेटप कर रहे हैं नेगेटिव की जगर नेगेटिव ब्लैक कलर का नेकिवटिव है बेटर के अंदर सेटप करेंगे और पोजिटिव लगाते ही जैसे कि आप देख सकते हैं इन्वेटर ओन उचुका है वायर आप स्विच के अंदर एड़ करेंगे ब्लैक कलर का वायर आप सोकेट के अंदर कनेक्शन करेंगे आपको सीधा कनेक्शन करना है फेस की जगह फेस नूटल की जगह नूटल कनेक्शन करना है अगर आप उल्टा कनेक्शन कर देते हो तो इन्वेटर फॉल्ट हो सकता तो यहां पर देख सकते हैं इसके अंदर आप लिटल और लाइन देखने को मिलती है आपको लाइन वाले एडिया में आपको जो लोड कनेक्शन होता है वो सिंगल वायर एड़ कर देना है जो इनवेटर के पीछे लगा जाता है पिन तैयार होने के बाद आप स्विच सेटे में आठता है एडिया भीगगए अविया भीजडस फियाज पिर्ण